नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। कई किसान साथियों के comment इस समय प्राप्त हो रहे हैं कि सर हमारी जो सोयाबीन की फसल है वो चिद्दी हैं या पौधे हैं वो दूर दूर हैं, क्योंकि बुआई के समय सीड रेट कम हो गया था जिसके कारण फसल जो पूरी तरह से जमी नहीं है। तो अब हम अपनी फसल में क्या करें कि हमारी फसल में जो ब्रांचिंग है वो अच्छी हो, शाखाएँ हैं वो अधिक निकले, फुटाव है वो अच्छा हो, ताकि अधिक मात्रा में फूल आए, अधिक फलियाँ बने और हमारे यहाँ जो पौधों की संख्या के कमी के कारण जो उत्पादन प्रभावित होने वाला है वो उत्पादन प्रभावित न हो। तो किसान साथियों, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि दुनिया में ऐसी कोई दवा नहीं है, ऐसा कोई टॉनिक नहीं है जो कि आपकी फसल में फुटाव बढ़ा सके, शाखाएं निकाल सके, अधिक मात्रा में फूल ला सके या अधिक फलियां वो बना सके। किसान साथियों, पौधे को सोलह से सत्रह प्रकार के पोषक तत्वों की पूर्ति यदि आप सही समय पे कर देते हैं तो फिर आपकी फसल को किसी भी प्रकार के कोई टॉनिक की ज़रूरत नहीं है। किसान साथियों, वैसे भी यदि आपकी फसल सीधी रह गई है या पौधे थोड़े दूर हैं तो वो पौधे ऑटोमेटिक रूप से मजबूत बनेंगे। कारण ये है किसान साथियों कि उनमें जो कंपटीशन है वो नहीं होगा, प्रकाश और हवा का संचालन आपकी फसल में अच्छी तरह से होगा, जिसके कारण आपकी फसल पूरी तरह से अच्छी होगी। केवल अभी आपको खेत खाली दिख रहा है इसलिए इस प्रकार का आपके मन में सवाल आ रहा है, लेकिन किसान साथियों फिर भी मैं आपको कुछ दवाइयाँ सजेस्ट करूँगा जो बिल्कुल सिंपल सी साधारण सा है। इनका लॉजिक भी मैं आपको दूंगा कि ये किस प्रकार से काम करती हैं और इसका क्या फ़ायदा आपको देखने को मिलता है। साथ में यह भी मैं आपको बताऊंगा कि इनका कितनी मात्रा में और कब आपको प्रयोग करना है। तो पूरी जानकारी वीडियो के माध्यम से कवर करने वाले हैं, आप वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। किसान साथियों, जिस प्रकार से सभी प्रकार की फसलें हैं उन्हें अनेक प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, ठीक इसी प्रकार से हमारी सोयाबीन की भी फसल है, इसे भी सभी प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिनमें कुछ मुख्य पोषक तत्व होते हैं, कुछ सेकेंडरी होते हैं और कुछ माइक्रो होते हैं। और इन पोषक तत्वों की पूर्ति हम विभिन्न प्रकार के खाद, चाहे वो गोबर की खाद हो या हम पोल्ट्री फार्म की खाद हो या रासायनिक खाद हो, इनके माध्यम से करते हैं। जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, इनको देने के लिए हम D A P, N P K, single super phosphate या यूरिया का प्रयोग करते हैं। बुआई के समय भी किसान साथियों आपने प्रयोग कर लिया होगा, लेकिन यदि आपने नहीं प्रयोग किया है तो अब प्रयोग करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, क्योंकि पिछले एक वीडियो में मैंने आपको बताया है कि सोयाबीन की फसल में खाद या फर्टिलाइज़र डालने का सही समय कब है और इस समय यदि खड़ी फसल में आप फर्टिलाइज़र या खाद डालते हैं तो उसका कितना फ़ायदा आपको होता है और कितना नुकसान आपको होता है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं। किसान साथियों, इस समय की बात करें तो अधिकतर किसान भाइयों की जो फसल है वो बीस से पच्चीस दिन की अवस्था में चल रही है, यानी अभी भी उसकी वानस्पतिक वृद्धि की अवस्था है। जैसे ही फसल एक महीने की होगी तो शीघ्र पकने वाली वेराइटियाँ हैं वो रिप्रोडक्टिव स्टेज में चली जाएगी, यानी उनकी प्रजनन की अवस्था शुरू हो जाएगी।
तो हमें जो भी पौधे का विकास करना है और डेवलप करना है, इसको फूल आने से पहले पहले करना है, क्योंकि इसकी अभी वानस्पतिक वृद्धि की अवस्था है और इस समय यदि हम अपनी फसल इस प्रकार की दिख रही है हमें कि पौधे विरले हैं, कि थोड़े मजबूत बन जाए, इनके ब्रांचिंग हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। तो किसान साथियों, सबसे पहले एक बात कहना चाहूँगा कि सोयाबीन की भी विभिन्न प्रकार की वैरायटियाँ हैं। कुछ वैरायटियाँ ऐसी होती हैं जो शीघ्र बढ़ने वाली और सीधे बढ़ने वाली होती हैं। कुछ वैरायटियाँ ऐसी होती हैं जो धीरे से अपना स्ट्रक्चर शुरू करती हैं, लेकिन बाद में अचानक से बढ़वा ले लेती हैं और पौधे होते हैं वो फैलावदार होते हैं और उनमें अधिक शाखाएँ निकलती हैं। जो भी शीघ्र पकने वाली वैरायटियाँ हैं किसान साथियों, उनमें सीधे बढ़ने का गुण होता है, यानी कि उनके मुख्य तने पे ही ज़्यादा फलियाँ आती हैं और किसी किसी वैरायटी में थोड़ी बहुत ब्रांचिंग होती है। लेकिन जितनी भी लंबे समय की वैरायटियाँ हैं उनका जो पौधा है वो काफ़ी मजबूत बनता है, उनमें अधिक मात्रा में शाखाएँ आती हैं और अधिक फूल आते हैं, फसल समय अवधि अधिक लेती हैं और उनकी उपज भी है वो अधिक निकलती हैं। तो किसान साथियों, मैं जो जानकारी देने जा रहा हूँ ये आप अपनी जो लंबे समय की अवधि वाली वैरायटियाँ हैं इन पर अप्लाई कीजिएगा। जिस प्रकार से नाइट्रोजन पोषक तत्वों का काम होता है पौधे की लंबाई बढ़ाना, ठीक इसी प्रकार से एक पोषक तत्व होता है जो पौधे की चौड़ाई बढ़ाता है। यहाँ पर चौड़ाई से मतलब किसान साथियों हमारा ये है कि वो पौधे की शाखाएं निकालता है और उस पोषक तत्व का नाम है फास्फोरस। जो किसान साथियों बुआई के समय आपने डीएपी के माध्यम से दिया होगा, सिंगल सुपर फास्फेट के माध्यम से दिया होगा या एनपीके के माध्यम से दिया ही होगा। यदि किसान साथियों आपने उस समय प्रयोग किया है, उसके बाद भी इस समय आपको फसल में जो ब्रांचिंग की समस्याएं देखने को मिल रही हैं या फसल सीधी बढ़ रही है, फुटाव नहीं हो रहा है, तब आपको एक काम करना है। क्योंकि कई बार किसान साथियों की फास्फोरस है वो अघुलनशील अवस्था में होता है, पर्याप्त रूप से बारिश नहीं हो रही है जिससे वो घुलनशील अवस्था में नहीं है, जिसके कारण भी हमारी फसल को वो अवेलेबल नहीं हो रहा है। कहीं ना कहीं फास्फोरस की कमी हमारे फसल पौधे को मिल रही है, जिसके कारण उसमें जो ब्रांच निकलने का काम वो नहीं हो रहा है। इस समय यदि हम अपने फसल में तुरंत फास्फोरस अवेलेबल करा देते हैं तो निश्चित रूप से जो उसकी ब्रांचिंग है वो अच्छी होगी। तो किसान साथियों, इसके लिए हमें वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र का प्रयोग करना पड़ेगा जिसमें फास्फोरस अच्छी मात्रा में हो। और बाज़ार में इस समय किसान साथियों एक आपको बहुत ही बढ़िया वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र मिलता है, बारह इकसठ के नाम से आप जानते हैं, एन पी के बारह इकसठ जीरो से कहा जाता है। इसमें जो नाइट्रोजन होता है वो बारह परसेंट होता है और जो फास्फोरस होता है वो इकसठ परसेंट होता है और जो पोटास है वो जीरो परसेंट होता है। क्योंकि आपकी फसल अभी वानस्पतिक वृद्धि की अवस्था में है, इसलिए इसे थोड़ी मात्रा में नाइट्रोजन की आवश्यकता भी है और चूँकि ब्रांचिंग की समस्या आ रही है तो इसे फास्फोरस की अधिक मात्रा में आवश्यकता है, तो इसलिए इसमें इकसठ परसेंट वाला फार्मूला यानी इकसठ परसेंट की मात्रा में हम इसे फास्फोरस अवेलेबल करा रहे हैं। तो किसान साथियों, इस फर्टिलाइज़र को आपको पाँच ग्राम प्रति लीटर की मात्रा के हिसाब से अपने फसल में स्प्रे करना है। लेकिन किसान साथियों, इसे आपको अकेला स्प्रे नहीं करना है। इसके साथ हम दो से तीन प्रकार के पोषक तत्व देंगे ताकि पौधे को किसी भी प्रकार की पोषक तत्व की कमी ना हो। इसके साथ देंगे किसान साथियों हम समुद्री घास से निर्मित कोई भी जो जैविक प्रोडक्ट आते हैं बाज़ार में, जैसे कि इफ्को कंपनी का सागरिका आता है, पीआई कंपनी का बायोविटा आता है, अलग अलग कंपनियों के अलग अलग समुद्री घास से निर्मित प्रोडक्ट आते हैं। इनमें विभिन्न प्रकार के एमिनो एसिड्स वगैरह जो होते हैं, जो नेचुरल रूप से होते हैं, वो भी आपकी फसल को मिल जाएंगे। तो जो आपकी फसल है वो तनाव से बाहर निकल आएगी, क्योंकि इसे एक तो पोषक तत्वों की कमी महसूस हो रही होगी, साथ ही कई क्षेत्रों में पर्याप्त रूप से बरसात भी नहीं हो रही है, फसल की पानी की पूर्ति पूरी तरीके से नहीं हो पा रही है, तो फसल है वो तनाव में। तो ये जो समुद्री घास से निर्मित जो पदार्थ हैं ये आपकी फसल में तनाव को दूर करने का काम करेगा। वहीं इसके साथ आपकी फसल को आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट देने की ज़रूरत है, जिसमें सभी प्रकार के पोषक तत्व आ जाते हैं जो कि हम अपनी खड़ी फसल में प्रयोग करते हैं, जिंक, आयरन वगैरह वगैरह। तो किसान साथियों, इनकी पूर्ति करने के लिए भी हमें इसको प्रयोग करना पड़ेगा। समुद्री घास से निर्मित पदार्थ की बात करें किसान साथियों, चाहे आप इफ्को का सागरिका लें या पीआई का बायोविटा, जिसे आप टॉनिक कह सकते हैं, एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर की इसकी आपको मात्रा रखनी है। और वहीं यदि हम माइक्रोन्यूट्रिएंट की बात करें तो एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से मिलाकर आपको इसका स्प्रे करना है। ये जो तीनों प्रोडक्ट है किसान साथियों, आप आपस में मिलाकर अपनी फसल पे स्प्रे कर सकते हैं। आपकी फसल 20 से 25 दिन की अवस्था में ये स्प्रे करने का बहुत ही समय है, सही समय है, क्योंकि अभी भी आपकी फसल की जो वानस्पतिक वृद्धि हो रही है, तो इस समय यदि आप इनका उपयोग करते हैं तो निश्चित रूप से आपको अपनी फसल में थोड़ी बहुत तो ब्रांचिंग दिखेगी ही दिखेगी, क्योंकि आप अपनी फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति कर रहे हैं। क्योंकि अलग से तो कोई टॉनिक है नहीं जिसका प्रयोग करके आप अपनी फसल में ब्रांचिंग बढ़ा सके। तो इन पोषक तत्वों की पूर्ति करेंगे तो वैसे ही आपका जो फसल का जो पौधा है वो तनाव से बाहर आएगा और उसमें नई नई शाखाएं निकल आएगी। किसान साथियों, फिर भी एक मैं बात यही कहना चाहूँगा कि जिन वेराइटियों में शाखाएं निकलती हैं उन्हीं वेराइटियों पर आप इनका प्रयोग कीजिएगा। जो सीधे बढ़ने वाली सोयाबीन की वेराइटियाँ हैं उन पर यदि आप ये प्रयोग करेंगे तो आपको कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में यही जानकारी थी। उम्मीद करूँगा कि आप लोगों के पसंद आएगी, और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अन्य किसान भाइयों के हित में इस वीडियो को शेयर कराना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक ऐसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए किसान साथियों ख्याल रखिएगा आप अपना, अपने परिवार का, अपने पशुधन का और अपनी फसलों का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।